नमस्कार। Uttarakhand science education research centre में आप सभी का स्वागत है। USERC राज्य में प्रौद्योगिकी आधारित विज्ञान शिक्षा सुलभ करवाने हेतु कृत संकल्प है। आज के इस तकनीकी युग में शिक्षा पद्धति में सम्यक बदलाव की आवश्यकता को ध्यान में रखते हुए शिक्षा के सभी स्तरों तक आईसीटी के समावेश से और विशेषज्ञों के माध्यम से विकसित ई कंटेंट सुदूर छात्रों एवं अध्यापकों हेतु उपलब्ध करवाया जा रहा है। हमारा विश्वास है कि ई कंटेंट एक मूल्यवान संसाधन के रूप में आपके चिंतन कौशल एवं रचनात्मकता में वृद्धि करने में सहायक होगा। धन्यवाद।
देखिए, अभी तक हमने इस बात को समझा कि अगर हमारे पास कोई भी वास्तविक संख्या है तो उसको हम संख्या रेखा पर निरूपित कर सकते हैं। और हमने ये भी देखा कि कोई भी वास्तविक संख्या होती है तो उसका दशमलव प्रसार भी होता है। इस विषय में हम कुछ और टिप्पणी करेंगे इस वीडियो पे और हम ये देखेंगे कि अगर हमारे पास कोई एक ऐसी संख्या है जिसका दशमलव प्रसार काफी लंबा है, या फिर हम ऐसे कह लें कि कोई संख्या है जिसका दशमलव प्रसार हमारे पास एक आवर्ती संख्या है अशांत के साथ, तो हम उसका निरूपण कैसे करेंगे एक दी गई संख्या रेखा पर। तो इस बात को समझने के लिए आइए हम सबसे पहले ये बात पे ध्यान दें कि उत्तरोत्तर आवर्धन प्रक्रम का मतलब क्या है, प्रोसेस ऑफ सक्सेसिव मैग्निफिकेशन। इस बात को बेहतर समझने के लिए आइए हम यहाँ पे एक उदाहरण ले लें। और उदाहरण कुछ इस प्रकार से है कि मान लीजिए यहाँ पे एक छोटा सा ये गोला है हमारे पास और हम इसे ही अगर बड़ा करते जाएं तो ये कुछ बड़ा हो गया। अब हम इसे फिर से कुछ बड़ा करते जाएं तो ये देखिए और बड़ा हो गया। तो क्या किया हमने कि जो हमारे पास एक सबसे पहले बनी हुई आकृति थी उसको हम पुनः बड़ा बड़ा करते गए और बड़े वाले को और बड़ा करते गए। तो इसको हम बोलेंगे सक्सेसिव मैग्निफिकेशन या फिर उत्तरोत्तर आवर्धन प्रक्रम। ऐसा नहीं है कि जो सबसे पहले वाला गोला था उसी को हमने और बड़ा करने का प्रयास किया, जो नया गोला मिला उसे हमने और बड़ा किया, फिर जो नया गोला मिला उसे हमने और बड़ा किया।
इसी प्रकार से अगर हमें किसी संख्या को निरूपित करना है संख्या रेखा पर और वो संख्या कुछ इस प्रकार की है कि उसके दशमलव प्रसार में हमारे पास बहुत सारी संख्याएँ हैं, तो हम वो कार्य कैसे करेंगे, इस वीडियो में हम इस बात को समझने वाले हैं। तो जब हमारे पास बहुत सारी संख्याएँ हैं तो एक तो वहां पे स्थिति ये हो सकती है कि हमारे पास एक शांत दशमलव प्रसार है, परंतु शांत होने से पहले हमें काफी यहाँ पे संख्याएं मिल रही हैं कुछ इस प्रकार से। और दूसरा है कि अशांत है परंतु आवर्ती होने की वजह से हमें बहुत सारी संख्याएं मिल रही हैं, है ना। और तीसरा एक आ जाता है जहां पे आप अपरिमेय संख्याओं की बात करें तो उसका निरूपण मैंने आपको ऑलरेडी बताया हुआ है कि अगर हमारे पास एक ऐसी संख्या जो कि पूर्ण वर्ग नहीं है उसका वर्गमूल होगा तो हम कैसे उसको निरूपित करेंगे। तो यहाँ पे हम सिर्फ दो दशमलव प्रसार की बात करने वाले हैं, जिनका दशमलव प्रसार थोड़ा लंबा है, वो या तो शांत होंगे या फिर वो आवर्ती होंगे। तो आइए पहले वाले यहाँ पे हम अपने उदाहरण पे ध्यान दें और हमारे पास एक शांत दशमलव प्रसार वाली संख्या दी गई है। तो सबसे पहले देखिए हम क्या करेंगे, हम ये ढूंढेंगे कि ये जो संख्या है वो कौन सी दो संख्याओं के बीच में आती है, कौन सी दो प्राकृत संख्याओं के बीच में आती है। तो ये संख्या आती है संख्या तीन और संख्या चार के बीच में। इसमें किसी को कोई संदेह नहीं, हम लोगों को बिल्कुल भी इस बात में कोई संदेह नहीं है कि ये संख्या प्राकृत संख्या तीन या चार के बीच में आएगी, या मैं कह लूं पूर्ण संख्या तीन या चार के बीच में आएगी। तो तीन दशमलव एक, तीन दशमलव दो, तीन दशमलव तीन, तीन दशमलव चार, तीन दशमलव पांच, तीन दशमलव छह। तो तीन दशमलव छह और तीन दशमलव सात के बीच में ही हमारे पास ये जो संख्या है ये आएगी। तो यानी हमें क्या करना है कि इस छोटे से भाग को, इस रेखा के इस छोटे से भाग को अब हमें क्या करना पड़ेगा, इसी के साथ इसका आवर्धन करना पड़ेगा, मतलब मैग्निफिकेशन करना पड़ेगा। तो अगर मैं एक और यहाँ पे रेखा बना लूं और इस रेखा की जो दो बिंदुएं हैं उनको हम कुछ इस तरीके से यहाँ पे निरूपित करें कि यहाँ पे जो पहली बिंदु है और जो आखिरी बिंदु है वो पहले वाले इस मापन का ही आवर्धन हो जाए। तो यानी कि पहली बिंदु हमें निरूपित करेगी तीन दशमलव छह और आखिरी बिंदु हमें निरूपित करेगी तीन दशमलव सात। अब तीन दशमलव छह को तो हम तीन दशमलव साठ और तीन दशमलव सात को हम तीन दशमलव सत्तर, इसको साठ और सत्तर पढ़ा नहीं जाता, परंतु मैं आपके सिर्फ एक यहाँ पे समझाने के लिए बात बताना चाह रही हूँ कि क्योंकि हमें सड़सठ दिया गया है तो आप समझिए कि सड़सठ कहाँ होगा, साठ और सत्तर के बीच में, जो कि दशमलव प्रसार तीन दशमलव छह जीरो और तीन दशमलव सात जीरो के बीच में आएगा। तो तीन दशमलव छह एक, छह दो, छह तीन, छह चार, छह पांच, छह छह और छह सात। तो ये बिंदु किसको निरूपित करता है, तीन दशमलव छह सात को।
और ये बिंदु किसको निरूपित करता है? तीन दशमलव छः आठ को। तो इन दोनों बिंदुओं के बीच में ही हमें अपनी जो ये अगली बिंदुओं का समूह है, संख्याओं का समूह है, तीन दशमलव छः सात पाँच मिलेगा। तो अब हमें क्या करना है? हमें पुनः आवर्धन करना है और इस बार हम आवर्धन के साथ में क्या करने वाले हैं? दो संख्याएँ जो लेंगे वो हैं तीन दशमलव छह सात और तीन दशमलव छह आठ। और जिस प्रकार से हमने पिछले वाले चरण में तीन दशमलव छह को तीन दशमलव छह शून्य लिखा था, इस प्रकार तीन दशमलव छह सात को तीन दशमलव छह सात शून्य, तीन दशमलव छह आठ शून्य लिखेंगे और इसी के बीच में हमें छः सात एक, छः सात दो, छः सात तीन, छः सात चार और छः सात पाँच मिल जाएगा। और जब हमें छः सात पाँच मिल गया और छः सात छः मिल गया तो हमें मालूम है कि दी गई जो हम संख्या का समूह है वो इन्हीं दोनों संख्याओं के बीच में हमें मिलेगा। पुनः आवर्धन करते हुए हम क्या करेंगे कि तीन दशमलव छः सात पाँच को पहली यहाँ पे संख्या मानेंगे, तीन दशमलव छः सात छः को दूसरी संख्या मानेंगे और फिर इनके आगे शून्य लगा देंगे। तो तीन दशमलव छः सात पाँच शून्य और तीन दशमलव छः सात छः शून्य के बीच में ही हमें तीन दशमलव छः सात पाँच आठ मिलेगा और वो कहाँ पे होगा? पाँच एक, पाँच दो, पाँच तीन, पाँच चार, पाँच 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 छः, पाँच सात और पाँच आठ। तो तीन दशमलव छः सात पाँच आठ और तीन दशमलव छः सात पाँच नौ के बीच में हमें मिलेगा और आप पुनः आवर्धन करके फिर इस पूरी संख्या को भी निरूपित कर सकते हैं। आपकी परीक्षा के दृष्टिकोण से बताऊँ तो तीन से चार ही वाले अंक आपको मिलेंगे जो कि हम इस प्रकार से पूरा कर सकते हैं। अगर चरणों को मैं दोहराऊं तो क्या किया? सबसे पहले वो दोनों प्राकृत या पूर्ण संख्याएँ जिनके बीच में ये संख्या होगी, फिर उन दोनों संख्याओं का आवर्धन, फिर उन दोनों संख्याओं के बीच के जो भी हमारे पास संख्याएँ हैं उनको निकालने के लिए आवर्धन, उसके बाद पुनः हमने इसी बात को दोहराया और आखिर चरण में हमको चार संख्याओं का एक निरूपण यहाँ पे मिल गया। आप पाँच का चाहते हैं तो वो भी आपको मिल जाएगा। तो आइए एक और यहाँ पे उदाहरण देख लें जहाँ पे हमें एक आवर्ती संख्या दी गई हो। तो यहाँ जो हमें प्रश्न दिया गया है उसमें बताया गया है कि चार दशमलव स्थानों तक हमें रेखा पर चार दशमलव दो छह बार को दिखाना है। तो सबसे पहले अगर हम संख्या को देखें तो वो है चार दशमलव दो छः और दो छः, क्योंकि चार दशमलव प्रसार तक की बात की गई है तो हम आगे के जो भी दशमलव हैं उनको यहाँ पे नहीं देखेंगे। तो आइए सबसे पहले रेखा देख लें और रेखा पे उन दोनों बिंदुओं को इनके दोनों आखिरी जो अंकित स्थान करने के हैं उन पे अंकित कर लेते हैं। तो वो दो पूर्ण संख्याएँ कौन सी हो जाएँगी? चार और पाँच। फिर चार दशमलव एक हमारे पास यहाँ आ गया, चार दशमलव दो हमारे पास यहाँ आ गया, चार दशमलव तीन हमारे पास यहाँ आ गया।
ज़ाहिर सी बात है कि चार दशमलव दो छः जो है वो चार दशमलव दो और चार दशमलव तीन के बीच में यहाँ पे होगा। तो आइए हम इस वाले ही जो भाग का आवर्धन कर लें। तो आवर्धन करने के लिए हमने एक और यहाँ पे संख्या रेखा बना ली और इसके दोनों चरण, पहले और आखिरी जो यहाँ पे पद हैं वो ऊपर वाली ही रेखा के इस तरह से चार दशमलव दो और चार दशमलव तीन हो जाएँगे। और इनके बीच में हमें संख्याएँ लिखनी है तो इसको हम लिख लेते हैं चार दशमलव दो शून्य और तीन शून्य और हमें चार दशमलव दो एक, दो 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 तीन, दो चार, दो पाँच और दो छः। जो चार दशमलव दो छः और चार दशमलव दो सात के बीच में ही हमारे पास जो दी गई रेखा है, जो दिया गया अंक है वो कहीं पे होगा। फिर से हम एक और संख्या रेखा ले लेते हैं और फिर इस भाग को हम और यहाँ पे देखेंगे। तो ये भाग कौन सा है? ये भाग है ये। और फिर इसका अगर आवर्धन करना है हमें तो जो नई हमने संख्या रेखा बनाई है उसका पहला और अंतिम जो यहाँ पे पद हो जाएगा वो है चार दशमलव दो छः और चार दशमलव दो सात, और इनको हम एक एक संख्या बढ़ाकर लिख लें तो कुछ इस प्रकार से होगा। अब हमें क्या चाहिए? चार दशमलव दो छः दो, तो दो छः एक, दो छः दो यहाँ पे आएगा और साथ ही चार दशमलव दो छः तीन जो है वो यहाँ पे आ जाएगा। तो फिर से हमें क्या करना है कि इस रेखा के इस भाग का पुनः आवर्धन करना है और इसलिए हम यहाँ पे इसको एक बार दिखा लेते हैं। तो इस भाग का हम फिर से आवर्धन करेंगे और इसके लिए फिर से हम एक यहाँ पे रेखा ले लेते हैं और इस संख्या रेखा के इस बार जो पहले और आखिरी बिंदु का मान है वो चार दशमलव दो छः दो शून्य और चार दशमलव दो छः तीन शून्य, और इसके बीच में हमें क्या चाहिए? चार दशमलव दो छः दो एक, दो दो, दो तीन, दो चार, दो पाँच और दो छः। तो ये जो बिंदु है वो हमारे लिए चार दशमलव प्रसार तक बताएगी इस दी गई संख्या को, जो कि है चार दशमलव दो छः दो छः। आपको जब एक बार ये बिंदु मिल जाए तो इसको यहाँ पे इस तरह से अंकित कर दें। इस पूरे ही चरणबद्ध चरण क्रिया जो हमने करी इसको हम कहते हैं उत्तरोत्तर आवर्धन प्रक्रम। आवर्धन मतलब कि मैग्निफिकेशन। और क्योंकि हम उन्हीं जो भी हमें भाग मिल रहे हैं उसका पुनः आवर्धन करते जा रहे हैं, इसलिए हम इसको कहते हैं उत्तरोत्तर आवर्धन प्रक्रम।